मुख्यमंत्री pushkar singh dhami की विधानसभा खटीमा के सैकड़ों ग्रामीणों ने आज सांकेतिक jal samadhi ली है। ऐसा इन्होंने इसलिए किया है क्योंकि इन लोगों को उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से अपने गांव को खाली करने का नोटिस मिला था और यूपी सरकार ने आदेश दिया था कि गांव के लोग अपने गांव को जल्द से जल्द खाली कर दें और हजारों एकड़ में लगी फसलों को भी वहां से हटा लें। अब आप सोच रहे होंगे कि गांव Uttarakhand का है, लोग Uttarakhand के हैं, तो आदेश यूपी सरकार ने क्यों दिया है, इसके पीछे क्या कारण है, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल Uttarakhand जब उत्तर प्रदेश का हिस्सा था तो वहां लोहिया हेड नाम के पावर हाउस को पानी देने के लिए शारदा नदी पर बांध बनाने के लिए एक नहर निकाली गई थी और करीब बाईस किलोमीटर नहर के तटों में पानी का रिसाव होने के कारण कुछ खाली जमीन वहां छोड़ दी गई थी। लेकिन कुछ समय बाद उस खाली जमीन पर लोग बस गए और अब करीब सत्तर साल बाद यहां से इन लोगों को हटने का आदेश उत्तर प्रदेश सरकार ने दिया है। आदेश के बाद गांव के लोगों को अपने भविष्य की चिंता सता रही है और वह cm dhami से गुहार लगा रहे हैं कि उनको वहां से न हटाया जाए। इसके बाद आज जब इन लोगों ने सांकेतिक jal samadhi ली तो इन लोगों का कहना था कि वे विधानसभा चुनाव में cm pushkar singh dhami की खटीमा से हुई हार का प्रायश्चित करना चाहते हैं और इसलिए वो jal samadhi ले रहे हैं। हालांकि गांव वालों का ऐसा करने का मकसद cm dhami का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना था। और आज नेपाल सीमा से लगे बाईस पुल की उपशारदा नहर में बसे पांच गांवों के ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री के खटीमा से चुनाव हारने के कारण jal samadhi लेकर प्रायश्चित भी कर लिया है।
हमारी मेन समस्याएं जो है यहाँ ज़मीन की हैं और ये जल भराव की हैं। कुछ लोगों द्वारा गुमराह करके सीएम साहब को यहाँ से चुनाव हरवा दिया गया, जगह अनर्गल बातें की गई जिसमें लोग गुमराह हो गए। तो हम प्रायश्चित करना चाहते हैं उन लोगों के लिए भी कि भविष्य में सीएम साहब हम पे अपनी आस्था बरकरार रखें और यहाँ आए और हम लोग का विकास करें।
इस jal samadhi के बाद ग्रामीणों ने कहा कि cm dhami उनके बारे में विचार करें और सोचें और जो नोटिस यूपी सरकार की ओर से उनको मिला है तो cm dhami यूपी सरकार से बात करें और उन्हें वहां रहने दिया जाए।
हम लोग का पड़ोसी pushkar singh dhami मुख्यमंत्री हैं, इसलिए हम लोग जल में खड़े हैं कि हम लोग का बात सुने, हम लोग का फसल दोनों कट जाए, अब पूरा बंधे का उधर का बंदोबस्त कर दे, बस यही हम लोग का कहना है, मांग है पड़ोसी और pushkar singh dhami से, यही सीएम से कहना है। आप कह दीजिए कि हम लोग का पानी का बंदोबस्त पूरा कर दे।
खटीमा के ग्रामीणों के इस एक्शन के बाद प्रशासन भी उन्हें मनाने में नाकामयाब रहा, जिसके बाद खुद मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने गांव के लोगों से बात की और उन्हें भरोसा दिलाया कि वो उत्तर प्रदेश सरकार से बात करेंगे और उन्हें वहां से नहीं हटाने के लिए वह जो भी आवश्यक कदम होगा वह ज़रूर उठाएंगे। तो ये थी मुख्यमंत्री pushkar singh dhami की सीट खटीमा से बड़ी खबर, और क्योंकि यहाँ पे पांच गांव के लोग एक साथ jal samadhi आज उन लोगों ने ली, तो देखिए इस खबर का क्या असर अब पड़ता है। क्या ये लोग वहीं पर अपने जो जहाँ पर ये सत्तर सालों से रह रहे हैं क्या वहीं रह सकेंगे या इन लोगों को उत्तर प्रदेश के नोटिस नोटिस के हिसाब से वहाँ से हटा दिया जाएगा? इस खबर पर सबकी निगाहें बनी रहेंगी। देखते रहिए utrakhand tak.